ADR ने अरबपति सांसदों की कुंडली खंगालनी शुरू कर दी है। Association for democratic reforms ADR ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि राज्यसभा के 225 सदस्यों में से 27 अरबपति हैं। अरबपति सांसदों में सबसे ज्यादा संख्या भाजपा के सदस्यों की है। 225 में बीजेपी के 85 सदस्य हैं, जिनमें 6 सांसद अरबपति हैं। कांग्रेस के 30 सदस्यों में 4 अरबपति हैं। वाईएसआर कांग्रेस के 9 में से 4, आम आदमी पार्टी के 10 में से 3 और बीआरएस के 7 में से 3 सांसद अरबपति हैं। अगर राज्यों की बात करें तो सबसे ज्यादा अरबपति सांसद आंध्र प्रदेश में हैं। इन 225 सांसदों में से 75 के खिलाफ क्रिमिनल केस भी है। 41 सांसदों यानी कि करीब 18% के खिलाफ गंभीर धाराओं में केस दर्ज है। वहीं 2 सांसदों पर हत्या आईपीसी की धारा 302 का केस और 4 के खिलाफ महिलाओं के खिलाफ अपराध के मामले हैं। राज्यसभा के मौजूदा सांसदों की औसतन प्रॉपर्टी 80 करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। बीजेपी के औसतन सांसदों की प्रॉपर्टी 30 करोड़ रुपए से ज्यादा है। कांग्रेस के 30 सद-, सांसदों की औसतन प्रॉपर्टी 51 करोड़ रुपए से ज्यादा है। तृणमूल कांग्रेस के 13 सदस्यों की औसतन प्रॉपर्टी 3 करोड़ रुपए से ज्यादा है। वाईएसआर कांग्रेस के 9 सांसदों की प्रॉपर्टी 395 करोड़ रुपए से ज्यादा है। भारत राष्ट्र समिति के 7 सांसदों की प्रॉपर्टी 799 करोड़ रुपए से ज्यादा है। ADR की रिपोर्ट के मुताबिक तेलंगाना के 7 राज्यसभा सदस्यों की कुल प्रॉपर्टी पांच हजार पांच सौ छियानवे करोड़ रुपए हैं। आंध्र प्रदेश के 11 सदस्यों की प्रॉपर्टी 3,823 करोड़ और उत्तर प्रदेश के 30 सांसदों की प्रॉपर्टी 1,941 करोड़ रुपए है। अगर राज्यवार आंकड़ों पर नजर डालें तो आंध्र प्रदेश के 11 राज्यसभा सदस्यों में से 5 यानी 45%, तेलंगाना के 7 सांसदों में से 3 यानी 43% और महाराष्ट्र के 19 सांसदों में से 3 यानी 16% की प्रॉपर्टी 100 करोड़ से ज्यादा है। ADR ने यह रिपोर्ट 18 अगस्त को अपनी वेबसाइट पर लगाई है। ADR ने नेशनल इलेक्शन वॉच एनईडब्ल्यू के साथ मिलकर कुल 233 राज्यसभा सांसदों में से 225 के क्रिमिनल और फाइनेंशियल स्थिति का एनालिसिस किया है। ADR ने ये जानकारी चुनाव के दौरान उम्मीदवारों की ओर से दिए गए हलफनामों के आधार पर दी है। ब्यूरो रिपोर्ट, deswanews। सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।